नमस्कार, आप देख रहे हैं Nation News, मैं हूं आपके साथ मनु पांडे। बिहार विधानसभा चुनाव के इस दौर में सभी नेता लगातार एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप करने में लगे हुए हैं। सभी नेता चाहे सत्ता पक्ष से हों या विपक्ष से हों, एक दूसरे पर तीखी बयानबाजी करने से नहीं चूक रहे हैं। इसी बीच लोजपा प्रमुख chirag paswan ने भी राहुल गांधी की ओर से पीएम मोदी को लेकर किए गए बयान पर कड़ी निंदा जाहिर की है। उन्होंने एक ट्वीट के जरिए nitish kumar को भी घेरा है। उन्होंने अपने ट्वीट में कहा है कि nitish kumar पीएम मोदी के साथ मंच तो साझा करने के लिए बेताब रहते हैं, लेकिन उन्होंने राहुल गांधी की ओर से दिए गए बयान पर कोई टिप्पणी नहीं की। आपको बता दें कि पंजाब में दशहरा के मौके पर प्रधानमंत्री मोदी का पुतला दहन किया गया। ऐसा पहली बार हुआ है जब किसी प्रधानमंत्री का दशहरा पर पुतला दहन किया गया। इस बात को लेकर कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने पीएम मोदी पर निशाना साधा और कहा कि ये भारत के इतिहास में पहली बार हुआ है जब कहीं दशहरा पर पीएम मोदी का पुतला बनाकर जलाया गया हो। लोजपा प्रमुख ने कहा कि बिहार की धरती पर राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री के संबंध में पंजाब में हुई निंदनीय घटना को लेकर जो बयान दिया उस पर nitish kumar जी क्यों खामोश हैं। प्रधानमंत्री के साथ स्टेज शेयर करने को nitish kumar बेताब रहते हैं, लेकिन उतना ही राहुल गांधी के घृणित बयान के लिए मुंह क्यों नहीं खोलते। फिलहाल इतना ही, बने रहिए Nation News के साथ। नमस्कार।